हेलो फ्रेंड्स, आज आप मेरे साथ दो मीटर कपड़े में सेमी पटियाला सलवार की कटिंग और स्टिचिंग देखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिए। तो ये मैंने नाप लिख रखा है, दो मीटर मेरे पास FABRIC है और यहाँ पर हमें लेंथ बनानी है थर्टी एट इंच, मोहरी हमारे पास चौदह इंच और जो कमर है यानी हिप का नाप है वो है चालीस इंच। इस नाप से हमें सलवार की कटिंग करनी है। ये FABRIC है मेरे पास दो मीटर, डबल फोल्ड में रखा हुआ है मैंने। और यहाँ पर देख लीजिए ये लगभग सौ सेंटीमीटर है, यानी कि डबल फोल्ड है। तो ये हो गया हमारे पास दो मीटर FABRIC. तो सबसे पहले हम लेंथ देख लेते हैं। तो लेंथ में हमें सारा मार्जिन ऐड करना है, यानी कि ये मार्जिन मैंने रखा है ढाई इंच। तो ये हमारे पास टोटल हो जाता है साढ़े चालीस इंच। और बेल्ट की जो चौड़ाई है वो हमें लेनी है आठ इंच, यानी कि जो टोटल लेंथ है इसमें से हम आठ इंच लेस कर देंगे तो ये हमारे पास हो जाता है साढ़े बत्तीस इंच। तो साढ़े बत्तीस इंच हमारा घेर है और आठ इंच हमारा बेल्ट है, यानी कि टोटल हो जाएगा साढ़े चालीस इंच। तो सबसे पहले हम घेर लेंगे, यानी कि साढ़े बत्तीस इंच। तो यहाँ पर हमें कपड़े को इस तरीके से किनौर के साइड से नापना है, डबल फोल्ड करना है साढ़े बत्तीस इंच में। तो ये टोटल कपड़े को मैंने साढ़े बत्तीस इंच में डबल फोल्ड कर दिया है और यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। और इसके बाद इस कपड़े को हम दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे, यानी कि जहाँ साइड में जॉइंट था वहाँ से हम इसको कट कर लेंगे। और जहाँ पर हमारे पास किनौर है कपड़े की, यानी कि जो लेंथ वाला हिस्सा है साढ़े बत्तीस इंच वाला, तो यहाँ दोनों साइड में हमें सिलाई लगानी है। काफ़ी इजी तरीका मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आसानी से कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने स्टिचिंग कर ली है, दोनों तरफ सिलाई लगा ली है मैंने। अब हम इसे इस तरीके से रखेंगे कि ये जो दोनों सिलाई है ये हमारी सेंटर में आ जाए। ये देखिए नीचे की साइड में भी सिलाई है और ये ऊपर की साइड में भी हमने सिलाई वाला हिस्सा रख लिया है, राउंड कर लिया इस कपड़े को। अब हमारी जो मोहरी है वो है चौदह इंच, यानी कि उसका हाफ हो जाता है सात इंच और आधा इंच मैंने मार्जिन रख लिया है, यानी कि साढ़े सात इंच पर मार्क कर लेंगे। इसी तरीके से दूसरी साइड भी साढ़े सात इंच पर हमें मार्क करना है। और जैसे हम पेटीकोट में कलियां काटते हैं उसी हिसाब से हमें इसमें तिरछे की तरफ से निशान लगाना है। तो ये तिरछा निशान लगा लिया हमने। अब होता है हमारा आसन। तो जो आसन है वो हम लेंगे साढ़े आठ इंच। यहाँ पर जहाँ हमें साढ़े आठ मिल जाए वहाँ तक हम इसे इस तरीके से सीधा कर लेंगे। दूसरी साइड भी सेम प्रोसेस हमें करना है, साढ़े आठ इंच। तो ये हम इसको कट कर लेंगे।
अब देखिए दोनों तरफ से। अब यह हमारे पास एक पैर का जो हिस्सा है वो चौड़ाई में छब्बीस इंच है लगभग, तो ये हमारा घेर हो जाता है और इसमें कलियाँ हमें ऑटोमेटिक जुड़ी जुड़ाई मिल जाएगी, अलग से जोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब ये जो पीछे बचा FABRIC है ये भी मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया, आप चाहे सिंगल भी काट सकते हैं। तो यहाँ पर ये चौड़ाई इसकी है साढ़े इक्कीस इंच और हमारा हिप का जो नाप है वो है चालीस इंच। अब चालीस का हाफ हो जाता है बीस इंच, लेकिन थोड़ा सा हम इसको लूजिंग रखेंगे छः से सात इंच तक। तो उस अकॉर्डिंग हम पहले तो ले लेते हैं आठ इंच चौड़ाई में से, और जो साइड में FABRIC बच रहा है उसमें से हम थोड़ा सा इसमें ऐड कर लेंगे। तो ये डबल फोल्ड में साढ़े इक्कीस तो पहले से था कपड़ा, और ये जो साइड में से हिस्सा निकला है उसमें से थोड़ा सा टुकड़ा मैं और ले रही हूँ जोड़ने के लिए, तो इसमें ऐड हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा टोटल चौबीस इंच। तो बनने के बाद में ये रेडी हो जाएगा तेईस इंच, यानी कि छियालीस हो जाएगा चालीस की जगह। तो अब हम इसकी स्टिचिंग शुरू करेंगे। तो ये बेल्ट में जो हिस्सा हमने कटिंग किया था वो अटैच कर लेंगे। तो ये ऐड कर लिया मैंने। अब इस बेल्ट को हम राउंड कर लेंगे। तो यहाँ पर राउंड करते समय ऊपर से हमें इसे दो इंच छोड़ देना है ताकि यहाँ पर हम नाड़ा डालने के लिए बना सकें। तो ये मैंने दो इंच इसे छोड़ दिया है और इसे हम दोनों साइड में फोल्ड कर लेंगे। आप चाहे तो पूरा ही फोल्ड कर लें और चाहें तो सिर्फ दो इंच तक भी फोल्ड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पूरा ही फोल्ड किया है, ये इस तरीके से हो जाएगा। और उसके बाद लगभग सवा इंच तक, एक सवा इंच के बीच में हम इसे फोल्ड कर लेंगे पट्टी। तो ये हमारा बेल्ट तैयार हो जाएगा। अब इसे हमें निशान बनाना है, निशान लगाने हैं चार निशान, यानी कि इसे चार फोल्ड कर लेंगे हम। तो ये चार निशान हो जाएंगे हमारे। ये सेंटर, ये पीछे वाला सेंटर, और दो निशान हो जाएंगे साइड में। अब सबसे पहले हम कलियां हमें जोड़नी नहीं है, हमें जोड़ना है सीधे आसन। तो यहाँ पर आसन को मैं इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ ताकि मजबूती भी आ जाए और कपड़े के जो तार निकलते हैं वो भी नहीं निकले। तो दूसरी साइड भी इसी तरीके से आसन जोड़ना है हमें।
तो ये आसन जोड़ने के बाद ये हमारा जो हिस्सा है पूरा राउंड हो गया है, जिस तरीके से हमने बेल्ट राउंड किया था। अब देखिए ये है सेंटर और जो पीछे वाला सेंटर है यहाँ से हमें शुरू करना है। तो मैंने इस तरीके से पीछे वाला हिस्सा ले लिया है, पीछे वाला सेंटर ले लिया है और ये ले लिया है आसन वाला हिस्सा। तो यहाँ पर हमें इसको रख लेना है, लेकिन दो इंच छोड़ लेना है कि पीछे हमें एक सलवट लगानी है, एक सलवट इस साइड और एक सलवट इस साइड में। तो दो इंच पीछे लेते हुए हम यहाँ पर चलेंगे साइड वाले निशान तक। ये दो इंच मैंने आगे सरका लिया इसको ताकि एक सलवट आ सके। उसके बाद हम चलेंगे यहाँ पर साइड वाले निशान तक और यहाँ पर हमें साइड से शुरू करना है। साइड से जब हम शुरू करेंगे तो ये आ जाता है हमारा पीछे वाला सेंटर। यहाँ पर हम एक सलवट लगाएंगे। आप चाहें तो छोटी छोटी दो तीन भी डाल सकते हैं। और एक ही इस साइड आ जाएगी। तो ये बैक साइड हो जाएगा हमारा। अब हम वापस चलेंगे साइड वाले निशान तक। तो ये हमारा साइड वाला निशान आ गया है। अब देखिए हमें करना क्या है, ये हमारा सेंटर है आगे वाला। तो यहाँ से हमें एक एक इंच पर, ताकि आपको भी पता चले और सलवटें जो है वो बराबर आए, तो मैंने ये एक एक इंच पर निशान कर लिए हैं। और उसके बाद जब हम सलवट शुरू करेंगे तो सबसे पहले ये सलवटें बैक साइड डालेंगे। तो ये जो निशान है एक एक इंच पर हमने लगाए हैं, उस अकॉर्डिंग हमें ये सलवटें लगानी है। ये निशान आ गया हमारा सेंटर। तो ये लास्ट सलवट हो जाएगी हमारी एक साइड की। अब ये होने के बाद में दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से एक एक इंच पर निशान लगा लेने हैं। अब ये जैसे बैक साइड में जा रही है, अब यहाँ से जो हम सलवट शुरू करेंगे ये अपनी साइड में शुरू करेंगे। तो इस तरीके से हमें ये सलवटें लगानी है। तो ये हो गया हमारी सलवटें कंप्लीट। तो ये सेंटर हो गया है और सारी सलवटें एक साइज़ की हो जाएगी एक एक इंच चौड़ाई में। आप चाहें तो इस तरीके से एक दबाव के लिए सिलाई चला सकते हैं। तो ये सिलाई लगा दी है मैंने। अब लगाएंगे हम मोहरी इसकी। तो यहाँ पर मैं मोहरी जो है वो सवा इंच चौड़ाई में ले रही हूँ और जितनी हमारी मोहरी है उसी हिसाब से हमें बुकरम की कटिंग कर लेनी है। और यहाँ पर दूसरी साइड में हाफ इंच छोड़ते हुए मैंने कटिंग की है कपड़े की। और ये जो स्टिचिंग है, सिलाई जो हम लगा रहे हैं वो बिल्कुल बुकरम के पास पास हमें लगानी है, यानी बुकरम हमें फोल्ड नहीं करनी है।
तो ये दूसरी साइड भी मैंने सिलाई चला ली है और अब आप मन चाहे इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं मोहरी के लिए। तो ये मैंने इसमें डिज़ाइन बना ली है और यहाँ पर हमें चौड़ाई लेनी थी चौदह इंच यानी कि सात इंच, उसी के अकॉर्डिंग हम बीच वाली सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Thanks for watching.